Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. प्यारे बच्चों, ये है आज का हमारा पेपर का सोल्यूशन। अर्धवार्षिक परीक्षा 2022-23 का हम सोल्यूशन करने जा रहे हैं। विषय गणित कक्षा ग्यारहवीं क्लास इलेवेंथ का पेपर यहाँ पे हम सॉल्व करने जा रहे हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला है सही विकल्प का चुनाव करें। तो सही विकल्प के चुनाव में कह रहा है पहला क्वेश्चन, समुच्चय खाली रिक्त समुच्चय के उपसमुच्चयों की संख्या क्या होगी? तो भाई उपसमुच्चयों की संख्या कितनी होती है? Two to the power n, और यहाँ पर नंबर ऑफ एलिमेंट जीरो है तो two to the power zero equals to कितना आएगा? वन। तो पहले का आंसर कितना होगा? One. Okay, next question, question number two है कि दो परिभाषित समुच्चय ए और बी इस प्रकार हैं कि N A equals to two, N B equals to three. तो ए से बी में संबंधों की संख्या, भाई फॉर्मूला क्या होता है? टू की power m into n. Okay, तो फॉर्मूला होता है टू की power m into n, m मतलब पहले बिंदु और एन मतलब दूसरे बिंदु। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा? यहाँ पर हो जाएगा टू की पावर थ्री इंटू टू या टू इंटू थ्री, मतलब टू की पावर छः और टू की पावर छः कितना होता है? सिक्सटी फोर। तो इसका करेक्ट आंसर आएगा सिक्सटी फोर। चलिए थर्ड क्वेश्चन है, सम्मिश्र संख्या फोर माइनस थ्री आई का मापांक। वेरी सिंपल क्वेश्चन, पहली संख्या का स्क्वायर प्लस दूसरी संख्या के स्क्वायर का अंडर रूट ले लीजिए, तो चार का स्क्वायर सोलह और नौ पच्चीस का कितना आ जाएगा? पाँच। मापांक कभी निगेटिव नहीं होता है, इसलिए आंसर इसका होगा पाँच। बहुत सारे बच्चों ने प्लस माइनस फाइव लगाया होगा जो कि गलत हो जाएगा। चलिए थर्ड क्वेश्चन के बाद fourth question, N P zero दिए गए चीजों में से जीरो सिलेक्शंस कितना होगा? One. N P zero equal to one होगा। Okay, N P zero factorial n upon factorial n minus zero, यदि फॉर्मूले से देखा जाए इसका तो ये हो जाएगा factorial n upon factorial n minus zero. So this will become factorial n upon factorial one guys. So finally it will be one. Okay, so answer is one. Fourth question भी डन हो गया। वाई जेड तल पर एक्स निर्देशांक कितना होगा? भाई तल वाई जेड है तो एक्स भला क्या करेगा, एक्स की वैल्यू कितनी होगी? जीरो। और वाई जेड तल पर जो निर्देशांक हुआ करते हैं, हालाँकि इसमें एक्स निर्देशांक पूछा है, बट यदि वाई जेड तल पर किसी बिंदु के निर्देशांक पूछता तो आंसर कितना आता? आंसर आता zero comma y comma z. Three D का क्वेश्चन। दो परस्पर लंबवत रेखाओं की ढाल का गुणनफल बहुत अच्छे से पढ़ाया गया, M one into M two equal to minus one, तो सा होगा इसका आंसर सी। चलिए यहां पर थोड़ा क्वेश्चन में चेंज किया गया था, समुच्चय ए तथा बी में A union B equals to कितना होगा भाई? कम्यूटेटिव रूल यानी कि कम क्रम विनिमेयता फॉलो होती है, A union B equals to B union A, तो इसका आंसर था A union B equals to B union A, पहला। दूसरा क्वेश्चन है, किसी अरिक्त समुच्चय ए से अरिक्त समुच्चय बी में संबंध आरतीय कार्तीय गुणन ए क्रॉस बी का, किसी अरिक्त समुच्चय ए से रिक्त समुच्चय बी में संबंध आर जो होता है कार्तीय गुणन ए क्रॉस बी का। अरे भैया ए क्रॉस बी का क्या होता है? जो आर होता है वो ए क्रॉस बी का उप समुच्चय होता है। तो यहाँ पर क्या आना था? उप समुच्चय, और you can say in English subset. यहाँ पे उप समुच्चय या सबसेट आना था। माइनस आई का गुणात्मक प्रतिलोम, सो सिंपल, कितना हो जाएगा? वन अपॉन माइनस आई, तो आई का मल्टीप्लाई ऊपर, आई का मल्टीप्लाई नीचे, ओके, कितना हो जाएगा? ऊपर आई और नीचे हो गया प्लस वन, तो आंसर होगा आई। ओके, नीचे I square equal to minus one और माइनस माइनस प्लस वन हो गया, तो आंसर कितना आएगा इसका? आई। आसामी गांव x is greater than और equal to zero, y is greater than और इक्वल टू जीरो का हल। भाई एक्स भी बड़ा है जीरो से, यानी कि ये लाइन यही वाला एक्सेस है, और वाई जीरो या जीरो से बड़ा है तो ये वाला एक्सेस, तो कौन सा चतुर्थांश होगा भाई? प्रथम चतुर्थांश होगा इसका उत्तर। अगला क्वेश्चन, ये तो कल ही कराया था, लो भाई यही मिल गया। N C twelve equal to N C eight, तो एन का मान कितना होगा? बारह प्लस आठ यानी कि बीस। दो समांतर रेखाओं की ढाल यानी प्रवणताएं क्या होती हैं भाई साहब? बराबर होती हैं, because concept होता है M one equal to M two. निर्देशाक्ष तल अंतरिक्ष को कितने अष्टांगों में? आठ प्रकार के अष्टांगों में विभाजित करते हैं। मैंने बताया था, एक ये लेते हैं, एक ये लेते हैं, ओके, इस तरीके से टोटल यहाँ पे कितने बनते हैं? आठ बना करते हैं। ओके, यस। अगला सवाल, अगला सवाल है एक शब्द में उत्तर दीजिए। एक शब्द में तो एफ एक्स का मान दिया गया है, फलन का मान सीधे सीधे निकालना है, तो एक्स की जगह माइनस वन का स्क्वायर हो जाएगा वन, फिर ये हो जाएगा माइनस टू और ये हो जाएगा माइनस थ्री, तीन और दो माइनस के पाँच में एक ऐड हो गया, आंसर आएगा माइनस का चार। ओके, माइनस का चार। कह रहा है एक दो तीन चार पाँच छः ए है और बी बराबर है दो चार छः आठ, तो बी माइनस ए का मान ज्ञात करो। तो बी माइनस ए मतलब बी तो होगा मगर ए नहीं होगा, तो ए जितने हैं रिमूव कर दो और बी तो होगा बट ए नहीं होगा। तो देखो कौन कौन पार्ट है कॉमन, दो है, चार है, छः है, तो दो हटाओ, चार हटाओ, छः हटाओ ए में से, है ना, बी में से दो चार छः हटाओ और बच क्या गया बी के अंदर एट बच गया। तो सिंपल एक लाइन में आंसर लिखना था, बी माइनस ए बराबर ओनली एट का समुच्चय। अगला संबंध क्वेश्चन है N C zero plus N C one plus N C two plus N C N equal to कितना होता है? ये होता है टू की पावर एन। ओके, कितना होता है? टू की पावर एन। ओ भाई अगला क्वेश्चन है दो चार आठ का आठवां पद, दो दूनी चार और चार दूनी आठ, मतलब ये कितनी हो रही है? जीपी बन रही है, ये है टू की पावर वन, ये है टू की पावर टू, ये है टू की पावर थ्री, तो आठवां पद कितना आएगा? टू की पावर एट यानी कि पाँच सौ बारह। ओके, पाँच सौ बारह। उस सरल रेखा का समीकरण लिखिए जो अक्षों से क्रमशः माइनस तीन और दो इकाई के अंतःखंड काटती है। तो चलिए सरल रेखा का समीकरण x अपॉन ए, ए की वैल्यू कितनी है? माइनस तीन, और y upon B, B की वैल्यू कितनी है भाई? b की वैल्यू है अपने पास में दो इकाई इक्वल टू एक। थोड़ा सा इसको सरल कर दो अगर हल करना हो तो, वैसे यहाँ पर भी छोड़ के आओगे तो आपको पूरे मार्क्स देना पड़ेगा सामने वाले को। तो यदि इसको हल कर दोगे तो ये हो जाएगा टू एक्स, हम्म, माइनस का टू एक्स और प्लस का three y equals to one. Okay, तो माइनस का two x plus three y equals to one, that's it your answer. चलिए अगला क्वेश्चन है x इक्वल टू टू पर f x equal to three x का अवकलज। तो भाई साहब f x equal to three x दिया गया है और इसका अवकलन निकालना है, तो f x equal to three x है तो एफ डैश एक्स कर दो तो थ्री तो कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, एक्स का कितना हो जाएगा वन। और अब कह रहा है कि एफ डैश कितना निकालना है, f x dash x equal to two पर, तो एक्स की वैल्यू टू रखो, रखने की कहीं जगह ही नहीं, तो आंसर कितना आएगा इसका थ्री ही आएगा, तो इसका करेक्ट आंसर कितना हुआ थ्री। ओके चलिए नेक्स्ट कह रहा है बिंदु दो चार तीन पाँच और चार तीन एक के बीच की दूरी, तो बिल्कुल सही करना है इसको, यही जैसा किसी बच्चे ने लिखा है ऊपर x one y one z one x two y two z two, तो इनके बीच की दूरी का फॉर्मूला दूरी सूत्र लगा करके निकाल लीजिए। फोर माइनस टू का square, okay four minus two का square plus three minus three मतलब जीरो का square plus one minus five बोले तो माइनस फोर का स्क्वायर, तो अंडर रूट सॉल्व कर दो। देखिए चार में से दो गए, दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, अगला जीरो है और फिर चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा सोलह। ओके तो सोलह और चार कितना हो जाएगा अंडर रूट बीस। ओके यानी कि टू रूट फाइव इकाई, टू रूट फाइव इकाई को इंग्लिश में यूनिट बोलते हैं, तो ये है इसका करेक्ट आंसर। तो देख लिया आपने सारे आंसर इसके जो अपन ने किसके करे थे, एक शब्द। अब आ जाइए भाई साहब सत्य असत्य। वाई अक्ष पर किसी बिंदु के निर्देशांक zero comma x comma zero comma z होते हैं, बिल्कुल असत्य है भाई। वाई अक्ष है तो वाई बस जिंदा होगा, बाकी सब मुर्दाबाद, zero comma y comma zero, तो ये कैसा हो गया, ये हो गया असत्य। ओके ये हो गया हमारे पास में असत्य। चलिए अगला देखते हैं। तीन बिंदु एबीसी संरेख होते हैं अगर केवल और केवल यदि एबी की ढाल बराबर बीसी की ढाल, बिल्कुल सही बात है, ये सत्य होगा। अगर एबी की ढाल और बीसी की ढाल बराबर है तो तीन बिंदु जो होंगे संरेखीय होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का समांतर माध्य गुणोत्तर माध्य से छोटा होता है, बिल्कुल गलत है। A is greater than और इक्वल टू जी, ओके है ना। तो ये मैंने बताया था कि जो समांतर माध्य होता है वो गुणोत्तर माध्य से बड़ा या बराबर हुआ करता है, तो ये क्या हो गया भाई साहब, ये हो गया असत्य। चलिए अगला, a प्लस बी की पावर n के प्रसार में a तथा b की घातांकों का योग n होता है, ये तो परम सत्य है भाई। बाइनोमियल थ्योरम में भी पढ़ा हमने कि हर घातांकों का योग कितना होता है, सत्य होता है। अच्छा ये कहा गया है, एक्चुअली ये फैक्टोरियल जीरो था, बट ये क्वेश्चन मैंने चेंज करा दिया, मैंने इस क्वेश्चन को चेंज करा के कह दिया था कि एंगल जीरो रेडियन का मान जो होता है जीरो डिग्री होता है, तो ये बिल्कुल सत्य हो गया उस केस में। एंगल जीरो रेडियन का मान जीरो डिग्री होता है, तो ये यहाँ पर क्या हो चुका है, ये इस सिचुएशन में ये सत्य हो चुका है। चलिए अगला, किसी असामिका का हल असामिका को एक सत्य कथन नहीं बनाते हैं, ये क्या पूछ लिया भाई, किसी असामिका का हल असामिका को एक सत्य कथन नहीं बनाते हैं, भाई बिल्कुल गलत बात है। असामिका का जो हल होगा वो असामिका को तो सत्य ही बताएगा ना, गलत थोड़ा ना बताएगा। तो ये जो लिखा है, ये क्या लिखा है, ये असत्य लिखा हुआ है। कह रहा किसी असामिका का हल, अब जो असामिका का हल होगा वो असामिका के कथन को क्या बताएगा, सत्य ही तो बताएगा। अब ये कह रहा सत्य कथन नहीं बनाते, बिल्कुल गलत बात, तो ये क्या हो गया, असत्य हो गया। चलिए <clears throat> अब आइए सही जोड़ी का मिलान कर लेते हैं। हम्म तो सही जोड़ी का मिलान करते हैं। देखिए तो one minus two sine square A, okay, तो कौन सा हो जाएगा इसका, कॉस टू ए, तो इसका किसका फर्स्ट हो जाएगा, तो फर्स्ट का हो गया क्या, one minus sine two sine square equal to cos two A. Three sine A minus four sine cube A, भाई ये तो बहुत प्रसिद्ध फॉर्मूला है साइन थ्री का। इसी का उल्टा four cos cube A minus three cos A किसका फॉर्मूला है, कॉस थ्री ए का। Okay, tan square sec square A minus one, ये तो टेंथ क्लास का formula tan square A. Root three minus one upon two root two कितना होता है बताइए, root three minus one upon two root two होता है साइन पंद्रह का फॉर्मूला होता है। ओके, साइन पंद्रह का फॉर्मूला। और root three plus one upon two root two ये किसका फॉर्मूला होता है, ये कॉस पंद्रह का फॉर्मूला होता है। तो बच्चों ये था हमारा आज के पेपर का पहला पार्ट। आप लोग जरूर कमेंट करके बताइए कि आपको पहले पार्ट का सोल्यूशन कैसा लगा और अपने अपने मार्क्स पहले पार्ट के लिखिए। और इसके बाद हम इसका सेकेंड पार्ट थोड़ी ही देर में लेकर के आएंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।